गाईज आप चैनल पे नए आये हो तो चैनल को सब्सक्राइब जोरो करना उसके साइड वाला जो बेल आइकन है वहाँ पे जाके आल पे प्रेस करना और हमारा लाइव हेल्प करने के लिए टेलेग्राम पे ग्रूप है जिसका लिंक में डिस्क्रिप्शिन में दे रहा हूं और गुरूप भी जोइन कर लेना हेलो दोस्तों सो फाइनली मैं अपने पोको एफ़न में मी यूआ ग्यारा का स्टेवल वर्जन इंस्टॉल किया है तो आज के इस वीडियो में आपको फटा फटीस में क्या क्या चैन्जेस आये है यही बताऊंगा मी यूआ टें से मी है वो सब यहाँ पर देखने को में यहाँ करते हैं इसने सेफी इंटार देखने को मिल जाता है जिसका बहुत दिनों से इंतिजात है और यहां को यह सिआ है यूशन कर देक है भी अग आप सकते हैं उसके साथ यहां कामाल इंदुभर मिल रहा है, यहां पर बहुत सारे प्रवं के साथ जो मैं आगे आपको बताँ का उसके साथ यहाँ पर आते हैं मेन सेटिंग में और यहाँ पर आने के बात चाहँ हैं रिखकाने सकते हो कंक्चन एंद शेरिंग यहाँ आपको यह देखने को मिल जाता है और यहां पर मैंने जैसे बोला तो देख सकते हो यहां पर सपोर्ट डिवाइस में आप डायरेक्ट यहां पर क्विक टॉगल से शेयर कर सकते हैं श्वाम में वीव रियल में और ओपो के साथ में तो यहां काफी कमाल का ओप्शन लागा और उसके साथ इसके लिए उन्होंने बाइड डिपॉल्ट यह वाला यमाई शेयर का भी एप्लिकेशन आपको दे दिया है तो गाइज नोटिफिकेशन का प्रॉब्लेम पूरा यहां पर स्वाल हो चुका है जो भी नोटिफिकेशन के जो भी आइकोंस आ रहे या नोटिफिकेशन आ रह यह भी देखने को यहां पर फाइनली मिल रहा है और गाइज मीवाई 11 में पेशल आपको नौच टेटेश बार का अप्शन देखने को मिल जाता है और इसमें आपको एक रेगुलर नौच देखने को मिल जाता है जो उपर है उसके साथ हाइड विदाउट मूविंग टेट आजाते हैं तो यार यह काफी सही बात लगा और सही फीचर इन्होंने एड किया है उसके साथ यहां पर बात कर लिते हैं नेक्स चेंज की तो यार मुझे यह चेंज देखने को मिला नोटिफिकिशन और वाइबरेशन में बहुत सारे यहां पर साउंड इपेक्स जो नैच इसके साथ यहां पर जो हमें साउंड कम ज्यादा करने के जो आप्शन मिलते हैं जो वर्टिकल स्टाइल में देया हैं यह भी काफी कामाल के लगते हैं यहां पर देख सकते हैं इनको काफी अच्से स्मूथली यहां पर सेट कर सकते हैं और उसके साथ यहां पर अडिशनल स में जाना पड़ता था तो यह separate option आपको directly यहाँ पे थिम्स के वालपेपर पे लेके आता है हाला कि इसे इतना इंटिग्रेट नहीं किया है क्योंकि इस वालपेपर में हमें system के पूरे वालपेपर देखने चाहेते तो यह direct मतलब हमाई तो यहाँ फेट भी वालपेपर में तो यहाँ थोड़े से यह जो फीक्स है यहाँ पे करना चाहिए उसके साथ यहाँ नीचे आते हैं बैटरें पर्फॉमें तो यहाँ पर आपको एक न्यू चीज़ देखने हो मिलती है वह बैटरी यूज्य स्टेट तो यहां पर देख सकते हो काफे अच्चे से इनने मैनेज किया है मतलब काफे अच्चे से आपको सारे फीचर वन स्क्रीन में देखने वाट,- बैटरी खाया है , यह भी आपको नीचे को यहाँ बात है यहाँ पर काफी सही बात है। और उसके साथ यहाँ पर.दो parking से आपका फंड्रा और्व कर्ना चाहिए , और कावन करना चाहिए और कंड्र कर्ने शेडिवल यहाँ रख सकते हैं पर यारbesетр, यहाँ पर इस एप सेटिंग से डारेक्ट यहाँ पर एक्सिस कर सकते हैं तो यह भी कापी सही बात है क्योंकि आपको एप के सेटिंग हर वार यहाँ उधर उधर दुनने के यहाँ पर ज़रूरत पढ़ने वाली नहीं है उसके साथ और एक एपलिकेशन इन्होंने मतलब और एक इंटेग्रेट क्या है वह है डिजिटल वेल्बिंग का तो यहाँ पर देख सकते हो कि जो स्टॉक का एंड्रोइड का जो गूगल जो गूगल प्रोवाइड करता है डिजिटल वेल्बिंग वही सेम कुछ भी चेंज़ेस आपको इसमें देखने को नहीं मिलते और एक स्क् चेंज किया है बस जो इंटरफेस है वह थोड़ा चेंज किया है यहाँ उपर के साइट में आपको CPU का लोड यहाँ पर देख जाता है पर अंदर में ज्यादा कुछ भी मुझे तो परसनल यहाँ पर देखने को नहीं मिला गेम इस्टॉल करने के बाद देखना पूरेगा क यहाँ पर चेंज लॉग में तो बहुत बड़ा चेंज लॉग दिया है गेम टर्वो का और उसके बाद यहाँ पर और एक चेंज देखने को मिला क्विक रिप्लेज का तो यह यह भी काप अच्छा से वक नहीं कर रहा है मेरे के 20 प्रो में बहुत अच्छा से यहाँ पर व स्क्रीन रेकोडिंग है उसमें भी बहुत सारी चेंज युनों ने किया है काफी अच्छा लागा देख सकते हो कितना है रिजॉलेशन आप रख सकते वीडियो क्वालिटी में आप यहाँ पर 20 Mbps तक लेके जा सकते है और यहाँ पर जो फ्रेम रेम रेट है ओ स्पोर्ट यहाँ पर देखने को मिल जाता है हाला कि प्रिवेस अपडेट में आया था पर जो क्रिन रिजॉलेशन था वह थोड़ा सा कम था तो यार यह भी उन्होंने फिक्स किया है यह काफी सही लागा तो गाइज मीवाई 11 के साथ यह कुछ चेंजे साथ आपको देखने को मिल जा आउंगा और डिटेल मेरा रिवीव जल्दी आने वाला है तो वीडियो कैसे लागा नीचे कमेट करके जरू बताना जैहीन